Hello everyone, welcome back to my channel. तो सबसे पहले आप सभी को क्रिसमस की बहुत सारी शुभकामनाएँ। और क्रिसमस का मज़ा दुगना करने के लिए मैं आप सभी के लिए लाई हूँ चॉकलेट फजी brownie, जो बहुत ही सिंपल और कम इंग्रेडिएंट्स से बन सकती है। तो चलिए रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लेंगे 100 ग्राम बटर, उसको एक बाउल में डाल दीजिए। फिर मैंने ये अमूल की डार्क कंपाउंड चॉकलेट ली है, जो कि 150 ग्राम की है, पर हमें 130 ग्राम चाहिए। तो लास्ट की तीन ब्रिक्स जो हैं उनको हम काट देंगे और बाकी की चॉकलेट को पीसेस में कट करके बाउल में रख देंगे। उसके बाद हमें इसको मेल्ट करना है, तो या तो आप माइक्रोवेव कर सकते हैं, वरना आप डबल बॉयलर पर इसको मेल्ट कर सकते हैं। तो थोड़ी देर में ये मेल्ट हो जाएगी। तो जब तक ये बॉईल हो रही है तब तक हम अपनी कढ़ाई को रेडी कर लेते हैं। तो ये आप सिंपल सॉल्ट को कढ़ाई में डाल दीजिए और एक चम्मच से इसको अच्छे से फैला दीजिए। फिर आप बीच में एक कटोरी या फिर एक छोटी सी प्लेट रख सकते हैं या फिर एक स्टैंड भी रख सकते हैं और फिर इसको ऊपर से ढक दीजिए। आप अपनी गैस को मीडियम फ्लेम पर रखिए। तो अब हम देखते हैं कि हमारी ये जो चॉकलेट है ये भी अच्छे से मेल्ट हो गई है। तो अभी हम इसको निकाल लेंगे और इसको थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। तो जब तक हमारी चॉकलेट ठंडी हो रही है तब तक हम अपना मोल्ड भी रेडी कर लेते हैं। तो ये आप कोई भी वेजिटेबल ऑयल ले सकते हैं और उसके बाद मैदा इसके ऊपर अच्छे से डस्ट कर दीजिए ताकि उस पर हमारी brownie ना चिपके। तो ये देख सकते हैं हमारी जो चॉकलेट है ये भी थोड़ा ठंडी हो गई है। अब हम इसमें सभी ड्राई इंग्रेडिएंट्स मिक्स कर लेंगे। तो एक छलनी लीजिए, फिर हम डालेंगे 130 ग्राम यानी कि एक कप मैदा। फिर हम टू टेबलस्पून चम्मच जिनसे हम खाना खाते हैं कोको पाउडर, तीन वन बाय फोर कप हम डालेंगे शुगर पाउडर। चीनी को ग्राइंड कर कर आप ये बना सकते हैं। फिर अभी हम इसमें छोटी चम्मच आधे से कम बेकिंग पाउडर डालेंगे और फिर इसको अच्छे से छान देंगे। छानने के बाद एक स्पैचुला लीजिए और इससे अच्छे से इसको एक ही डायरेक्शन में कट एंड फोल्ड में मिक्स कर दीजिएगा। आपका जो बैटर है ये थोड़ा सा ड्राई भी हो सकता है या फिर हल्का सा गीला भी हो सकता है, ये डिपेंड करता है। तो मैं आपको यही प्रेफर करूँगी कि मैंने जो भी आपको इंग्रेडिएंट्स बताए हैं उनको आप थोड़ा नाप कर ही डालें। तो अभी हम इसमें हाफ़ कप मिल्क डालने जा रहे हैं। तो इनको आप थोड़ा थोड़ा कर कर डालेंगे और मिक्स कर दीजिएगा कट एंड फुल डायरेक्शन में ही। और कोशिश कीजिएगा कि कोई भी लम्स ना रहे और आपका बैटर रिबन जैसा फ्लोई हो। अगर आपका बैटर आपको थोड़ा गाढ़ा लगता है तो आप उसमें थोड़ा सा और दूध डाल सकते हैं। अब हम इसको अपने ग्रीस किए हुए मोल्ड में ट्रांसफ़र कर देंगे। आप एक बात का ज़रूर ध्यान रखिएगा कि आपका जो दूध है वो रूम टेम्परेचर पर ही होना चाहिए। अभी हम इसको अपने मोल्ड को थोड़ा सा टैप कर देंगे और ऊपर से मैंने वॉलनट्स यानी कि अखरोट से इसकी गार्निशिंग की है। आप चाहे तो इसको स्किप कर सकते हैं या फिर चॉकलेट भी डाल सकते हैं, वो भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है।
तो चलिए अब हम इसको ट्रांसफ़र कर देंगे अपनी कढ़ाई में। इस बात का ज़रूर ध्यान रखिएगा कि आपकी कढ़ाई में अच्छे से हीट बन जानी चाहिए, वरना आपकी brownie जो है वो अच्छे से फजी नहीं बनेगी, बहुत प्रॉब्लम आ सकती है, इसलिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो अभी हम इसको ढक देंगे और लो टू मीडियम फ्लेम पर इसको 30 मिनट तक पकने देंगे। आप चाहे तो बीच में इसको चेक भी कर सकते हैं। तो मैंने इसको पूरा 35 मिनट्स के बाद चेक किया और टूथपिक जब इंसर्ट की तो देखा कि टूथपिक बिल्कुल क्लियर है, यानी कि हमारी brownie रेडी हो चुकी है। अब आप इसको डीमोल्ड कर लीजिएगा और थोड़ा ठंडा होने दीजिएगा। अब मैं इसको स्क्वायर शेप देने के लिए साइड से कट कर दूँगी। ये ऑप्शनल है, आप चाहे तो कर भी सकते हैं या नहीं भी, या फिर आप दूसरा मोल्ड भी ले सकते हैं। तो आप देख ही सकते हैं कि हमारी brownie कितनी टेस्टी, कितनी फजी बन रही है। ये बहुत ही सिंपल और इजी रेसिपी है, ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स भी नहीं है इसमें। तो इस क्रिसमस आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपकी फैमिली को ये रेसिपी बहुत ही पसंद आएगी। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो ज़रूर लाइक कीजिएगा, अपना एक्सपीरियंस कमेंट सेक्शन में शेयर कीजिएगा। आप चाहे तो फ़ोटोज़ मेरे इंस्टाग्राम पर भी शेयर कर सकते हैं। तो एक बार फिर से merry Christmas to all of you. Thank you so much.